नमस्कार स्वागत आपका जन संदेश टाइम्स में मैं हूं किरन उत्तर प्रदेश में 2022 में होने वाले विधान सभाचुनाओं को लेकर प्रदेश के हर जिले तक पहुंचने के क्रम में सीम योगी आदितेनाच शनिवार को समाजवादी पार्टी के गढड और इटावा के दोरे पर हैं और यह में उन्होंने राच्की मेडिकल कॉलेज और विकास की अन्य परियोजनाओं का शिलन्याज तथा लोकारपन किया दरसल सीम योगी ने इसके बाद जनसभा को समबोधित किया और समाजवादी पार्टी के राष्ट्र अध्यक्ष अक्षिलेश यादव के सरदार पटेल तता जिन्ना की तुलना करने पर उनके उपर जोरदार तंज कसा उन्होंने कहा कि सरदार पटेल देश को जोडने वाले हैं जिन्ना देश को तोडने वाले हैं दोनों समकक्ष नहीं हो सकते सरदार पटेल राष्टर के नायक हैं लेकिन जिन्ना भारत की एकता को खंडित करने वाले हैं जो लोग ये तुलना करने वाले हैं हम सभी को उनके प्रती सतर्क रहना होगा मुख्यमंत्री ने कहा कि जिन्ना ने राष्टर तोड़क के रूप में निंदित काम किया लेकिन आज जिन्ना और सरदार पटेल की तुलना करने का जो प्रयास हो रहा है हमें ऐसे तत्वों के मनसूबों को समझना होगा एक सरदार पटेल जो भारत की अखंडिता और संप्रभुता को बढ़ाने वाले थे भारत को तोड़ने वाले जिन्ना को कुछ लोग अपना मानते हैं ऐसे लोग सरदार पटेल और जिन्ना में तुलना करने का प्रयास कर रहे हैं भारत को तोड़कर जिन्ना को आदर्श मानने वाले लोग आज भी जिन्नावाद का समर्थन करते हुए जिनना के डायरेक्ट एक्षन को इस देश को भूलना नहीं चाहिए CM योग्या दितिनाथ ने कहा कि प्रदेश में सपा बसपा और कॉंग्रिस को सबसे जादा समय तक सरकार में रहने का मौका मिला 2017 से पहले यूपी के अस्पतालों में लाइफ सपोर्ट एमूलेंस नहीं थी इन सभी दलों को 12 मेडिकल कॉलेज देनी में 70 वर्ष लग गए बाचपर सरकार के 5 वर्ष के कारिकाल में हर जन्पद में एक मेडिकल कॉलेज होगा और रहिया मेडिकल कॉलेज बने ये सपना था लेकिन हम आभार ही है प्रधान मंतुरी के जिनके अनुकमपा से प्रधान मंत्री स्वास्त सुरक्शा योजना के अंतरगत आज ये सपना साकार हो रहा है 280 करोड की लागत से बनने वाले मेडिकल कॉलेज के लिए मैं आपको बधाई देता हूँ फिलाल सपा के गड़ कहे जाने वाले इटावा में मुख्यमंत्री योगी अधित्यनात की जनसभा नुमाईश पंडाल में की जा रही है यहां केंद्रवा प्रदेश सरकार की योजनाओं के करीब 30,000 लाभारती भी बुलाए गए हैं अपनी शहर की ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए जनसंदेश टाइम्स के साथ